अभी जब हम इकोसिस्टम में लॉगिन करते हैं तो हमें एक बार इकोसिस्टम में अपना ओमेल आईडी और पासवर्ड डालना होता है। ओमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद हम लॉगिन टू इकोसिस्टम वाले बटन पर क्लिक करके आसानी से इकोसिस्टम में लॉगिन कर लेते हैं। और इकोसिस्टम में लॉगिन करने के बाद हम ONPASSIVE के कई प्रोडक्ट ओमेल, ओनेट, ओ ट्रिम, ओ ट्रैकर और ओ कनेक्ट को आसानी से इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन अब इसमें बड़ा बदलाव होने वाला है, तो वह क्या बड़ा बदलाव होगा इसके बारे में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है mantan Sharma, no drama no बकवास, ओनली काम की बात। इकोसिस्टम में लॉगिन करने के बाद हमें इन सभी प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने के लिए दोबारा से इन प्रोडक्ट में लॉगिन करना होगा। यानी इकोसिस्टम में लॉगिन करने के बाद यदि आप ओ कनेक्ट को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ओ कनेक्ट में पहले लॉगिन होना पड़ेगा, उसके बाद आप ओ कनेक्ट को इस्तेमाल कर सकेंगे। और यह फीचर सिक्योरिटी रीजन की वजह से ऐड होने वाला है। अभी जब आप इकोसिस्टम में लॉगिन करते हैं और लॉगिन करने के बाद जब आपको ओ कनेक्ट को इस्तेमाल करना होता है तो आप ओ कनेक्ट वाले बटन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही ओ कनेक्ट का डैशबोर्ड ओपन हो जाता है और ओ कनेक्ट का डैशबोर्ड ओपन होने के बाद आप ओ कनेक्ट को आसानी से इस्तेमाल करते हैं। और इस्तेमाल करने के बाद आप ओ कनेक्ट से बाहर निकलने के लिए आप सीधे ओ कनेक्ट को बंद कर देते हैं या फिर इस पेज को क्लोज कर देते हैं। अभी ओ कनेक्ट में या ONPASSIVE के इन प्रोडक्ट्स में लॉग आउट करने का ऑप्शन नहीं है। और जब आप ओ कनेक्ट को इस्तेमाल करने के बाद आप ओ कनेक्ट के पेज को क्लोज करते हैं, तब आप ओ कनेक्ट के डैशबोर्ड से बाहर तो हो जाते हैं, लेकिन सर्वर से आप ओ कनेक्ट से बाहर नहीं हो पाते हैं। सर्वर में आप ओ कनेक्ट में लॉगिन रहते हैं, जिसके कारण इन प्रोडक्ट्स में लॉग आउट का ऑप्शन ऐड होने वाला है, क्योंकि सर्वर में लॉगिन रहने की वजह से इसमें साइबर अटैक भी किया जा सकता है। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए साइबर सुरक्षा के कारण इन सभी प्रोडक्ट में लॉगिन और लॉग आउट का ऑप्शन ऐड होने वाला है। अब इस पूरे प्रोसेस को हम एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए आपने कोई घर खरीदा और उस घर में कई सारे कमरे हैं, तो यहाँ पर इकोसिस्टम आपका घर है और उस घर में ओमेल, ओनेट, ओ ट्रिम, ओ ट्रैकर और ओ कनेक्ट कमरा है। यहाँ पर घर में प्रवेश करने के लिए मेन गेट दिया गया है, लेकिन कमरा में प्रवेश करने के लिए कोई दरवाज़ा नहीं है। यानी ओमेल, ओनेट, ओ ट्रिम और ओ ट्रैकर में इंटर करने के लिए कोई लॉगिन लॉग आउट का ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो ऐसे में बिना दरवाज़ा वाला कमरा में चोरी होने का खतरा बना रहता है और इसीलिए इन कमरों में दरवाज़ा लगाने का निर्णय लिया गया है, क्योंकि जिस घर के सिर्फ मेन गेट में दरवाज़ा हो और कमरों में दरवाज़ा ना हो तो उन कमरों में चोरी होने का डर बना रहता है।
अब इस बात को उदाहरण के रूप में समझने के लिए हम इस ब्राउज़र में एक नया पेज ले लेते हैं और इकोसिस्टम पेज को हम क्लोज कर देते हैं। मैंने अभी इकोसिस्टम पेज को क्लोज किया है, इकोसिस्टम के डैशबोर्ड से लॉग आउट नहीं हुआ है। और अब जब हम इकोसिस्टम को ओपन करेंगे तो इकोसिस्टम में बिना लॉगिन के ही हम इकोसिस्टम में लॉगिन हो जाएंगे। यानी जब मैंने इकोसिस्टम पेज को क्लोज किया था तो मैं इकोसिस्टम से लॉग आउट नहीं हुआ था, और जब मैंने फिर से दोबारा इकोसिस्टम पोर्टल को ओपन किया तो मुझे इकोसिस्टम में लॉगिन करने का ऑप्शन नहीं मिला। जब मैंने इकोसिस्टम पोर्टल को ओपन किया तो बिना लॉगिन किए ही हम इकोसिस्टम में लॉगिन हो गए। और ठीक यही प्रक्रिया ओमेल, ओनेट, ओट्रीम, ओ ट्रैकर और ओ कनेक्ट के साथ होता है। तो इसी रीजन की वजह से अब इकोसिस्टम में बड़ा बदलाव किया जा रहा है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी को अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो को लेकर यदि आपके मन में कोई और सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और इस तरह का वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।